अरेबियन सी में एक कम प्रेशर बन रही है, जो तूफान में बदल जाने की संभावना है। भारतीय मौसम विभाग ने यह अंदाजा लगाया है कि यह इस सीजन का पहला तूफान हो सकता है। आईएनएसएटी सैटेलाइट द्वारा आज 11 मई शाम साढ़े छह बजे के साथ फोटो लिया गया था। यह अरेबियन सी और हिंद महासागर में बादलों में जमा हो गया है। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार पूर्व मध्य समुद्र में एक कम प्रेशर बन गई है, जिससे तूफान जैसी स्थिति पैदा हो सकती है। रायगढ़ के जिला कलेक्टर डॉक्टर पद्मश्री बानडे ने एक बयान में कहा कि समुद्र और नाले के किनारों पर नागरिकों को सतर्क किया जा रहा है। मौसम विभाग का अनुमान है कि 14 मई की सुबह तक अरब सागर में कम प्रेशर बन सकती है और तूफान में बदल सकती है। यह कम प्रेशर लक्षद्वीप और केरल क्षेत्र में बनने की संभावना है। हालांकि यह कहना संभव नहीं है कि साइक्लोन वहां से किस दिशा में जाएगा। यहां से साइक्लोन पश्चिमी की ओर ओमान की ओर बढ़ सकता है। यदि यह पूर्व की ओर बढ़ता है तो यह भारत के पश्चिमी तट पर सबसे पहला अपना प्रभाव महसूस कर सकता है और वहां से उत्तर गुजरात या दक्षिण पाकिस्तान की ओर बढ़ सकता है। अगले कुछ दिनों में इसकी निश्चित जानकारी दी जाएगी। हालांकि इस मौसम के कारण 16 मई के आसपास दक्षिण कोंकण क्षेत्र में तेज हवाएं और बारिश होने की उम्मीद है। उपाय के रूप में मौसम विभाग ने मछली पकड़ने वाली नौकाओं के किनारों पर लौटने की चेतावनी दी है। हिंद महासागर के उत्तर में अरेबियन सी और बंगाल की खाड़ी में मानसून पूर्व अप्रैल मई के दौरान साइक्लोन बनते दिखाई देते हैं। हालांकि संकेत है कि पहला तूफान मई के मध्य में अरेबियन सी में बनेगा। यदि यह कम प्रेशर तूफान में बदल जाती है तो इस तौकटे कहा जाएगा। यह म्यांमार द्वारा सुझाया गया नाम है।